Good morning student, welcome to EDUFLY JEE NEET. मेरे प्यारे बच्चों, क्विक क्रैकर 45 डे 11 में आपका स्वागत है। और हम mechanical प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड्स का 20 मिनट में revision करेंगे। इसके बाद NEET previous year paper solve करेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे और दोस्तों में भी शेयर करेंगे। ऑलराइट, सो स्टार्ट करते हैं mechanical properties of fluid. Surface tension, first thing is the surface tension. So ये क्या है, इंटरमोलिकुलर फिनोमिना है और हम ये पढ़ते हैं force acting per unit length. It is represented by T equal to F by L. Tangential, यहाँ पे tangential to the liquid surface, ये जो फोर्सेज होगा वो इस तरीके से लगेगा। यहाँ पे इस तरीके से किसी फ्री सरफेस पे क्या होगा, ये फोर्स लगता है, that is called a surface tension. अगर हम बात करें यहाँ पे सरफेस टेंशन, मान लें कि, आ, अगर कोई नीडल है, ठीक, अगर वो होल्ड किया है, कोई नीडल अगर आप होल्ड करते हो किसी सरफेस पे तो आराम से देखोगे वो तैरती है। ऑलराइट, सो क्या क्या रीजंस हैं। पहला चीज, अगर इस पे सरफेस टेंशन टी लग रहा है, यहाँ पे भी टी है, तो इसके दो कंपोनेंट, यहाँ पे भी थीटा है, यहाँ पे भी टी, टी थीटा, तो टी कॉस थीटा ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे। लेकिन इसी का एक component two T sine theta, ये इसके वेट को बैलेंस करता है, ठीक। इस वजह से ये नीडल क्या होती है, रेस्ट पे होती है। आप देखोगे कि नीडल जो छोटी-छोटी पतली नीडल होती है वो वाटर पे फ्लोट करती है। इस क्यों फ्लोट करती है, just because of surface tension. अब अगर सरफेस टेंशन टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो सरफेस टेंशन घटेगा। दूसरी चीज़, अगर इम्प्योरिटी डालते हैं, इम्प्योरिटी अगर डिजॉल्व हो जाती है तो सरफेस टेंशन बढ़ेगा। जैसे अगर आप डिटर्जेंट डालते हैं तो सरफेस टेंशन कम हो जाता है, या फिर कंटामिनेशन कोई चीज़ डालते हैं तब भी सरफेस टेंशन घटेगा। ये चार प्रॉपर्टीज़ है सरफेस टेंशन कब कब बढ़ेगा और किन किन कंडीशंस में घटेगा। यहाँ पे भी एक नीडल अगर कोई फ्लोट कर रही है और यहाँ पे कितना मिनिमम फोर्स लगाएं कि इस नीडल को मैं क्या करूँ, लिफ्ट अप कर पाऊँ, तो उसमें क्या यहाँ पे भी फोर्स बैलेंस लगाएंगे। अब यहाँ पे अगर लिफ्ट अप करना चाहूँगा तो एक टेंशन यहाँ पे टी लगेगा, इधर भी टी लगेगा, क्योंकि दो सरफेस होंगे तो टी और ये टी, तो एफ मिनिमम और एक क्या लगेगा, एम जी लगेगा। तो यहाँ पे फोर्स बैलेंस से आप उसको निकाल लेंगे। ऑलराइट, अगर हम यहाँ पे बात करें कि कोई अगर आपके पास कैविटी है, कोई अगर, अ, सर्कुलर रिंग है या डिस्क सपोज है, तो यहाँ पे सरफेस टेंशन, अ, जो फोर्स की वैल्यू होगी, कितना इसको लिफ्ट अप करने में कितना फोर्स लगेगा, तो T into two pi R one, ये यहाँ पे ये आर वन है और ये वाला R two plus T into two pi R two.
ऐसे यहाँ पे है, अगर मैं इसको खींचना चाह रहा हूँ तो कितना फोर्स लगा के खींचूंगा, तो यहाँ पे दो सर, दो लेयर फ्लूइड की दो लेयर होंगी। अगर आप कोई, अ, मान लें ये पेन है तो एक वाल, एक आपकी तरफ वाला जिधर बच्चों आप देख रहे हो उधर एक लेयर है और एक मेरे साइड, तो जब इसको खींचेंगे तो दो लेयर वाटर की यहाँ पे मिल जाएगी। तो यहाँ पे जो फोर्स लग, लगेगा that is T into two L, T into two L, तो वर्क डन कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे टी इंटू डेल्टा ई, कितना एरिया वो क्या हो रहा है, खींचा जा रहा है। तो दिस जो वर्क डन आप करोगे, द वर्क डन और सरफेस एनर्जी बोलते हैं। सो इंफॉर्मेशन ऑफ ड्रॉपलेट्स अगर हम बात करें तो work done against surface tension जो है that is W is equal to T into surface tension into surface area, that is four pi R square. अगर आप स्फीयर कोई ड्रॉप फॉर्म करना चाह रहे हो तो surface tension into four pi R square. अगर आप बबल फॉर्म करना चाह रहे हो तो चूंकि दो सरफेस होते हैं तो यहाँ पे एट पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। समझ में आ रहा है बच्चों? तो यहाँ पे एट पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। अब ये बहुत कॉमन क्वेश्चन आता है, आप स्टेट सीईटी में भी आता है और नीट में भी आता है कि दो, दो, दो टाइप्स होते हैं। एक तो एक बड़ी ड्रॉप जो है जैसे हंड्रेड ड्रॉपलेट्स में, अ, ब्रेकआउट हो या वन थाउजेंड में ब्रेकआउट हो, तो एक बिग ड्रॉप जो है ये बहुत छोटी-छोटी स्मॉल ड्रॉपलेट्स में जो है वो टूट रही है। तो यहाँ पे पूछता है कि कितना जो है सरफेस एनर्जी होगी, क्या उसका, अ, सरफेस एरिया कितना इंक्रीज होगा, सारी चीज़ें हैं सर, तो हम समझते हैं ये। तो यहाँ पे पहली चीज़ तो है कि जो ये बड़ी ड्रॉप है ये भी स्फेरिकल है, छोटी ड्रॉप भी छो-, छोटी ड्रॉप का रेडियस are है, तो इसमें रिलेशन क्या हो जाएगा, N is the number of drop जिसमें ये ब्रेकआउट हुआ है। तो ये relation small R equal to capital R N to the power one by three. अगर हम इनिशियल सरफेस एरिया देखें तो four pi R R square, और अगर फाइनल सरफेस एरिया देखें तो एन नंबर ऑफ ड्रॉप्स हैं तो N into four pi R square. तो यहाँ पे इंक्रीज इन सरफेस एरिया निकाल लेते हैं। तो अगर सरफेस एरिया इंक्रीज हमें पता चल गया और सरफेस टेंशन पता है तो हमें वर्क डन पता चल जाएगा, ठीक है। सो एक्सेस प्रेशर, अब यहाँ पे अब एक तो ये चीज़ है कि, अ, सरफेस एरिया इंक्रीज हो रही, मतलब सरफेस एरिया बढ़ेगी तो सरफेस एनर्जी भी बढ़ेगी, और सरफेस एनर्जी बढ़ेगी तो पोटेंशियल एनर्जी घटेगी। अगर ये पोटेंशियल एनर्जी घटेगी तो टेम्परेचर घटेगा, इसका मतलब एनर्जी एब्जॉर्ब हो जाएगी। एनर्जी एब्जॉर्ब आपने देखा होगा, आप कभी जो है नाई की दुकान पे जाते हैं तो एक इस, जो स्प्रे मारता है उससे क्या ठंड लगती है, ठीक है, वो बेसिकली एनर्जी एब्जॉर्ब कर लेता है, तो इस वजह से वहाँ से ठंड लगती है, ठीक है। तो ये बेसिक फंडामेंटल बच्चों वहाँ से है।
फिर बात करते हैं excess pressure due to surface tension. बस बेसिक कॉन्सेप्ट, अ, फार्मूले फार्मूले यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो अगर इनसाइड ड्रॉप की बात करें that is two T by R, where R is the radius and T is the surface tension. अगर कैविटी या एयर बबल की बात करें तो that is four two T by R, लेकिन अगर सोप, सोप बबल की बात करें, सोप बबल में फोर टी बाई आर होता है, दैट इज एक्सेस प्रेशर। फिर कैपिलरी राइज, बहुत important formula capillary rise, that is H is equal to two T upon R rho G, where R is the radius of meniscus, ठीक है, ये आर है। अगर हमें कैपिलरी का रेडियस दिया हो ये वाली, तो यहाँ जहाँ कैपिलरी राइज कर रही है, ठीक है, उसका रेडियस दिया हो तो हम क्या two T cos theta upon R rho g पढ़ते हैं। यहाँ पे R is the radius of capillary tube, ये बातें याद रखें। तो अगर आपको इतनी बातें पता हैं तो आप सरफेस टेंशन के क्वेश्चंस कर सकते हैं। अब आप बात करते हैं, चूंकि हम मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड पढ़ रहे हैं तो फ्लूइड को दो पार्ट में यहाँ पे हम बाइफर्केट करते हैं। First one is hydrostatics, second one is hydrodynamics. Hydrostatic का मतलब क्या होता है कि इसमें क्या प्रेशर लगेगा, आ, किस पॉइंट पे कितना प्रेशर लगेगा, उसका कितना फोर्स लगेगा, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो पहली चीज़ जो पढ़ते हैं that is specific weight, that is omega, that is weight upon weight upon volume. दूसरा चीज़ है रिलेटिव डेंसिटी, मतलब density of a given fluid upon density of pure fluid, pure water at 4 centigrade, ठीक है। अब यहाँ पे चूंकि एटमॉस्फेरिक प्रेशर हर बच्चे को पता है 1.01325 ten to the power 5 newton per metre square, ठीक है। ये इसको बोलते हैं shear stress, that is tau is equal to mu D U over D T. Basically nu क्या है, that is called as coefficient of viscosity. Direct फार्मूले इस क्वेश्चन पे, इस, अ, डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं इस वाले फार्मूले पे, ठीक है। जहां न्यू क्या है, इसका यूनिट क्या है, डेट इज पॉइज, पॉइज इसका यूनिट है, that is 0.1 newton second per metre square, ठीक। और D U by D T क्या है, रेट ऑफ स्ट्रेन बोलते हैं, रेट ऑफ स्ट्रेन। फिर इसके बाद पढ़ते हैं गेज प्रेशर। गेज प्रेशर मतलब कि प-, जो भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर के ऊपर जो प्रेशर मेजर किया जाता है that is called as gauge pressure, मतलब pressure minus atmospheric pressure, that is called as gauge pressure. अगर एब्सोल्यूट प्रेशर पूछा जाए तो atmospheric pressure plus gauge pressure, ठीक है। फिर आते हैं पास्कल्स लॉ। पास्कल लॉ के लॉ के एप्लीकेशन पे क्वेश्चन आए हुए हैं नीट में। The pressure, uh, in a fluid at rest is same at all the points.
ठीक, that is called as Pascal's law. ठीक, अब इसमें लिफ्ट बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं कि वही कॉन्सेप्ट एक ही है कि प्रेशर, अ, से-, सेम होगा हर डायरेक्शन में, मतलब पी इनि-, पी इनिशियल बराबर पी, पी इनलेट बराबर पी आउटलेट। तो वहाँ पे पी इनलेट बराबर अगर पी आउटलेट कर देते हैं, पी इन बराबर पी आउट, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, F E in by area in बराबर F out upon area out. तो यहाँ से भी वो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, तो इसके बेस्ड ऑन पास्कल्स लॉ। फिर आते हैं बर्नौली एंड आर्किमिडीज प्रिंसिपल, ठीक, sorry buoyancy and Archimedes principle. तो आर्किमिडीज प्रिंसिपल जैसे आपका, आपने पढ़ा होगा कि बायंसी पहली चीज़ होती है बायंसी। जब भी आप कोई जो, अ, अ, सब्सटेंस है कोई फ्लूइड में आप डालते हो तो एक, अ, थ्रस्ट फोर्स ऊपर की लगता है, that is called as buoyancy force. ठीक, उस, उस बायंसी फोर्स की वैल्यू कैसे निकालते हैं, that is displaced water, जितना, जितना water dis-, weight, weight of the displaced water आप बोल सकते हैं, तो that is called as buoyancy. ठीक है, फिर आते हैं टर्सेली ऑफ, uh, इनफ्लेक्स। सो इसको स्टार्ट करने से पहले हम एक हाइड्रोडायनेमिक्स देख लेते हैं। हाइड्रोडायनेमिक्स का मतलब क्या होता है कि जब फ्लूइड इन मोशन हो जाए तो उसमें क्या है कि उस पे, अ, जब, अ, उस पे प्रेशर कितना आएगा, उस पे वेलोसिटी कितनी होगी, ये सारी चीज़ें यहाँ पे हम पढ़ते हैं। फिर इसमें एक होता है steady flow, steady and unsteady flow. Steady flow का मतलब क्या होता है कि जब, अ, वा-, वेलोसिटी, प्रेशर, ये सारी चीज़ें आप पॉइंट टू पॉइंट वेरी कर रही हैं with respect to time, that is vary नहीं करती तो स्टेडी फ्लो, अगर वेरी कर रही हैं तो that is called as unsteady flow. ठीक, फिर आते हैं लैमिनार एंड टर्बुलेंट फ्लो। यहाँ पे रेनॉल्ड नंबर आता है बेसिकली लैमिनार और टर्बुलेंट के मेजरमेंट में। तो, आ, यहाँ पे रो वी डी अपान ईटा से बात करते हैं, जो रेनॉल्ड नंबर आता है that is rho V D upon eta. ठीक, अगर रेनॉल्ड नंबर अगर फ्लोइंग पाइप है, रेनॉल्ड नंबर 2000 से कम है, that is called as laminar flow. अगर 2000 से ज़्यादा है that is called as turbulent flow. फिर यहाँ पे आते हैं कि आपके पास कंटिन्यूटी इक्वेशन, मतलब अगर डेंसिटी सेम है, यहाँ पे हमने डेंसिटी पहले अलग-अलग लिया है, तो rho one A one V one equal to rho two A two V two, that is called as continuity equation. अगर रो दोनों का सेम है, मतलब एक क्रॉस सेक्शन से दूसरे क्रॉस सेक्शन में अगर डेंसिटी नहीं वेरी हो रहा है, तो आप वहाँ पे क्या पढ़ेंगे, ए वन we one बराबर ए टू we to. समझ में आ रहा है बच्चों। फिर यहाँ पे आते हैं बर्नौली इक्वेशन। बर्नौली इक्वेशन पहले क्या क्या अजम्पशंस हैं, तो fluid is ideal, steady, continuous, incompressible, non viscous, irrotational. There are the, uh, 6 parameter. तो इतने एजम्पशंस होते हैं तो जो है बर्नौली इक्वेशन आप अप्लाई कर सकते हैं। That is pressure head plus velocity head plus gravity head, मतलब P by rho g plus V square by two G plus H is equal to constant for inlet and outlet. ठीक, आप इनलेट और आउटलेट पे इक्वेशन लगा सकते हैं। फिर आते हैं वेंचुरी मीटर। वेंचुरी मीटर बेसिकली क्या है, फ्लो रेट मेजर करता है। तो फ्लो रेट कैसे, ए वन यहाँ पे, अ, यहाँ पे मान लेते हैं कि प्रेशर आपके पास यहाँ पे एरिया ए वन है, वेलोसिटी we one है, ठीक, इस पॉइंट पे ए टू है, वेलोसिटी we to है, और इसमें क्या है, एक मैनोमीटर अटैच कर देते हैं। मैनोमीटर से हम यहाँ पे, अ, एक्स की वैल्यू देख लेते हैं कितना राइज या फॉल हो रहा है। तो एक्स की वैल्यू से हम एच निकाल लेते हैं, फिर यहाँ पे फ्लो रेट निकाल लेते हैं, that is A one V one under root of two G H divided by under root of A one square minus A two square. और एच कैसे निकालते हैं, that is X into S M by S in minus one. S M मतलब relative density of manometric fluid और एस क्या है, relative density of the flowing fluid. ठीक, फिर हम बात करते हैं टॉरिसेली लॉ ऑफ इन्फ्लक्स, मतलब यहाँ से अगर हम एच हाइट तक मान लेते हैं कि अगर हमारे पास कोई वाटर फिलअप है, अगर हमने बीच, अ, ऊपर से स्मॉल एच हाइट पे क्या किया, एक होल, होल कर दिया, तो इसमें से कितना इन्फ्लक्स निकलेगा, कितनी वेलोसिटी निकलेगी। तो वेलोसिटी की वैल्यू बी पॉइंट पे क्या होगी, under root of two G H. Basically आप, अ, अ, ये बर्नौली इक्वेशन से भी ये इक्वेशन डिराइव होता है, इन दो पॉइंट्स के बीच में बर्नौली लगा करके ये इक्वेशन डिराइव होता है। फिर आपके पास यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें पूछी जाती हैं कि टाइम कितना लगेगा यहाँ से यहाँ तक जाने में, तो, अ, इक्वेशन ऑफ मोशन की हेल्प लेते हैं, H minus small H equal to हा-, अ, हाफ जी टी स्क्वायर, तो यहाँ से टी की वैल्यू लिख लेते हैं। इसके बाद रेंज कितना लगेगा, रेंज कितनी दूरी पे पानी गिरेगा, तो कितनी दूरी गिरेगा, यू एक्स इंटू टी, तो ये आपके पास रेंज आ जाएगी। फिर आते हैं Stokes law and, a, terminal velocity. तो टर्मिनल वेलोसिटी क्या होता है कि बेसिकली जब आप कोई ऑब्जेक्ट जो है किसी मीडियम में, आ, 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 गिरता है तो उस पर क्या-क्या फोर्सेज लगते हैं। एक तो उसका वेट लगेगा और उस पर एक बायंसी फोर्स ऊपर लगेगा और उस पर क्या एक विस्कस फोर्स लगेगा। तो ये तीन तीन फोर्स यहाँ पे लग रहे हैं। तो एक टाइम के बाद क्या होता है, जब इक्विलिब्रियम कंडीशन अचीव करता है तो this body is going to be a constant velocity, that is called as terminal velocity. वो जो कांस्टेंट वेलोसिटी अचीव करता है that is called as terminal velocity, that is two by nine R square rho minus sigma upon eta. जहां सिग्मा क्या है, sigma is the density of the fluid, density of the liquid जिसमें आपका, अ, बॉडी गिर रहा है, और रो क्या है, density of the बॉल या फिर जो भी ऑब्जेक्ट गिर रहा है, ठीक। तो ये बेसिक जो है इतने फाउंडेशंस हैं, अगर आपको इतने सारी चीज़ें आती हैं तो आप नीट के सारे क्वेश्चंस कर सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं नीट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। आप फार्मूले का जो है आप शॉर्ट नोट्स बना सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पे लिखा हूँ। तो, अ, स्टार्ट करते हैं नीट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। स्टार्ट करते हैं NEET previous year question number first. An appropriate depth of an ocean is 2700 metre. The compressibility of the water, compressibility मतलब के दिया है, ठीक, कंप्रेसिबिलिटी ऑफ वाटर दिया है, and density of the water is आपको पता है 1000 केजी पर metre cube. What fraction of the compression of the water will obtained at the bottom of the ocean. तो कल के कॉन्सेप्ट में एक चीज़ बताया था, याद करिएगा, कल इसके जस्ट प्रीवियस वाला वीडियो देखिएगा, मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड्स। उसमें, आ, क्या है कि कंप्रेसिबिलिटी जो के है that is one upon bulk modulus. अब ये बल्क मॉडुलस क्या होता था, बी बराबर delta P upon delta V over V था। इसका मतलब अगर हम वन बाई बी लिखना चाहें तो ये क्या हो जाएगा, V delta P upon delta V. तो इसका मतलब delta V upon V delta P हो जाएगा, ठीक। अब ये कंप्रेसिबिलिटी दिया है हमें डेल्टा वी बाई डेल्टा, ये इसकी वैल्यू पूछ रहा है। व्हाट फ्रैक्शन ऑफ कंप्रेशन मतलब डेल्टा वी बाई वी पूछ रहा है। तो अगर डेल्टा वी बाई वी पूछ रहा है तो इसका मतलब बच्चों कैसे निकाल सकते हैं, यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लें के इंटू डेल्टा पी, ठीक। अब के की वैल्यू कंप्रेसिबिलिटी दिया है आपके पास 45.4 टेन टू द पावर माइनस इलेवन। अब प्रेशर क्या होगा, that is rho ji H. आपको पता है ना प्रेशर कितनी हाइट पे पूछ रहा है, 2700। तो इसका मतलब रो जी एच, रो की value density of the water 1000, G की वैल्यू 10 और यहाँ पे, अ, एच की वैल्यू 2700। ये आपके पास इतना मीट, इतना क्या आ जाएगा, इसको सॉल्व कर लेंगे तो डेल्टा वी बाई वी आ जाएगा। समझ में आ गया बच्चों? सो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। ये बेसिकली जो कंप्रेसिबिलिटी है that is the property of the fluid, alright. Compressibility के कहीं कहीं सॉलिड्स में भी आता है, लेकिन मैक्सिमम केस में कंप्रेसिबिलिटी जो है फ्लूइड में यूज किया जाता है, क्योंकि क्या होता है जब आप किसी वाटर को दबाते हो तो उसमें फ्रैक्शनल चेंजेज होते हैं। किसी वाटर को कंप्रेस किया तो आपने पढ़ा था bulk modulus, that is normal force divided by change, uh, volumetric strain, that is delta V by V. समझ में आ गया? सो स्टार्ट करते हैं question number second. A wind, uh, with speed of, uh, four, 40 meter per second blows parallel to the roof of हाउस, और हाउस का रूफ का एरिया दिया है। Assuming the pressure inside the house is P A atmospheric pressure exerted by the wind of the roof and direction of the force. अगर मान लें ये आपके पास छत है, सपोज इस तरीके से छत है, इनसाइड का प्रेशर हमें बताया है, इनसाइड का जो प्रेशर दिया है that is atmospheric, atmospheric pressure. अब यहाँ पे प्रेशर मुझे कुछ नहीं पता है, लेकिन इतना है कि यहाँ से एक जो है क्या हो रही स्पीड विंड फ्लो हो रही है वी वेलोसिटी से, ठीक है, वी वेलोसिटी से। तो अगर इनके इनके बीच में हम क्या लगा दे, बर्नौली इक्वेशन। बर्नौली इक्वेशन क्या कहता है कि P, P by rho g plus V square by two G plus H is equal to constant, ठीक। तो अगर इन दो पॉइंट्स के बीच में लगाना चाह रहे हैं तो P A T M plus यहाँ पे वन पॉइंट मार्क करें, ये वाला टू मार्क कर लेंगे, तो यहाँ पे, ए, टू पॉइंट प्लस रो टू यहाँ पे square by G H plus H. चूँकि हाइट तो यहाँ पे सेम है, हाइट तो बराबर है दोनों पॉइंट पे, अगर हम बहुत पतला रूफ माने तो हाइट दोनों की लगभग बराबर है, और ये दोनों जो वेलोसिटी हेड है, अ, सॉरी जो, अ, आपके पास ये वाली वैल्यू है यहाँ पे v by rho g, V square by P by rho g plus V square by two G, ठीक। तो यहाँ पे इस वाले जस्ट इन साइड देखें, यहाँ पे तो वेलोसिटी जीरो है, तो ये वाली वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी इसका, ठीक। अब यहाँ पे बात ये आती है कि यहाँ पे देखें तो ये वेलोसिटी क्या हो जाएगी, इधर वाली जीरो हो जाएगी। अब डेल्टा पी अगर लिखना चाहें तो we square, यहाँ पे अगर डेल्टा पी लिखना चाहें तो V square by two G, तो यहाँ पे ये वैल्यू क्या हो जाएगी, delta P V square by two G, ठीक। तो डेल्टा पी बराबर half V square, V square by two G आ जाएगा। ये चेंज इन क्या हो जाएगा, प्रेशर आ जाएगा। बेसिकली क्या कर रहे हैं, जो आपके पास पी बाई रो जी है plus V square by two G, V square by two plus H is equal to constant, rho g से मल्टीप्लाई कर लें। अगर रो जी से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो वी स्क्वायर बाई टू आ जाएगा यहाँ पे, ठीक, वी स्क्वायर बाई टू, ठीक। तो ये डेल्टा पी आ जाएगा। अब डेल्टा पी आ गया, अब ये प्रेशर क्या होता है, आप, आपको पता है प्रेशर की वैल्यू क्या है, that is force multiplied by area. तो इसका मतलब यहाँ पे भी एरिया से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, pressure is equal pressure into area करना पड़ेगा, तो ये हमारे पास क्या देगा, फोर्स देगा, ठीक। अब ये फोर्स की वैल्यू क्या आ जाएगा, वन बाई टू Into A V square by two into A. Velocity पता है, एरिया पता है, सब कुछ पता है, तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, forty into forty divided by two into two fifty, ठीक। तो ये आपके पास आंसर हो जाएगा, that is, that is in newton. ये फोर्स पूछा तो, तो ये आपके पास क्या आ जाएगा, इन न्यूटन। समझ में आ गया बच्चों। A certain number of spherical drop of a liquid of radius r, छोटी छोटी स्फेरिकल ड्रॉप्स हैं जिनकी रेडियस क्या दिया है, आर दिया है। Coalescence to form a single drop, इससे एक बड़ी ड्रॉप बन रही है that is having radius R, ठीक, and volume V. If T is the surface tension of the liquid then energy पूछ रहा है। तो आपके पास एनर्जी जो आपके पास रिलीज होगी, यहाँ पे एनर्जी छोटी छोटी ड्रिप, अ, जो है ड्रॉपलेट्स मिलके बड़ी ड्रॉप बन रही है, तो एनर्जी रिलीज होगी। अब ये आपके पास अगर एनर्जी रिलीज हो रही है, इसका मतलब क्या है, एनर्जी रिलीज की वैल्यू क्या होती है, that is surface tension into area four pi R square into the power one by three minus one. अब स्मॉल आर और कैपिटल आर में क्या रिलेशन है, इसमें एन ड्रॉप मिली है four by three pi R cube, ये बराबर किसके, four by three pi R cube के बराबर, तो ये वाला पूरा टर्म कैंसिल आउट हो जाएगा। तो इसका मतलब N into R, R N into R cube बराबर कैपिटल आर क्यूब, या कैपिटल आर बराबर क्या लिख सकते हैं, R into N to the power one by three. अब यहाँ से थोड़ा सा रिप्लेसमेंट है, तो यहाँ से T into four pi R cube लिख दें, आर से मल्टीप्लाई किया हूँ तो आर से डिवाइड भी करना पड़ेगा, तो N to the power one by three by R upon one by R. अब ये है क्या चीज़, N to the power one by three by R है क्या चीज़, ये अगर डिवाइड बाई आर करें तो वैल्यू क्या, T into four pi R cube into ये वैल्यू क्या है, one by small R minus one by capital R है, ठीक है, यहाँ से इस वाले रिलेशन से। तो अगर अब ये four by three pi R cube है, फोर पाई आर क्यूब, तो अब हमें वी के टर्म्स में लिखना, क्वेश्चन जो आंसर दिया है वो वी के टर्म्स में दिया था, इसका मतलब वॉल्यूम क्या है, four by three pi R cube, तो थ्री वी बराबर फोर पाई आर क्यूब, तो ये वैल्यू कितना, three into V into T, one by R minus one by capital R. ये आपके पास जो एनर्जी रिलीज आएगा वो ये वैल्यू हो जाएगी। तो मेरे प्यारे नहीं है, ऑलराइट। सो, आ, आपके जो भी डाउट्स हैं आप nine four two seven six zero six zero eight seven पे पोस्ट करें, वहाँ पे मैं ज़रूर रिप्लाई देता हूँ बच्चों के। सो, आज के लिए बस इतना ही। Thank you all of you.